Hello everyone, this is Shalini and आपका स्वागत है हमारे चैनल meta education में। इससे पहले वाले वीडियोस में हमने CTET 2019 का जो पेपर था, दिसंबर का पेपर 2, उसके काफ़ी सारे CDP के क्वेश्चंस को कवर किया है। इस वीडियो में हम रिमेनिंग जो मैथ्स के क्वेश्चन हैं आगे के, यानी कि पार्ट 2 गणित व विज्ञान, उसके कुछ क्वेश्चंस को कवर करेंगे। I hope आप सभी के लिए ये वीडियो फ्रूटफुल रहेगा। देखिए question number 31, how many pairs of twin primes are there between the integers of 1 to 100। पूर्णांकों 1 से 100 तक के मध्य अभाज्य युग्मों की संख्या क्या है? अगर हम 1 से 100 तक चलें तो उसके बीच में कितने अभाज्य युग्म हमें मिलेंगे? इसका आंसर बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है 5, सेकंड ऑप्शन है 6, third 7 and fourth option is 8। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। सो देखिए correct answer is option number 4, यानी कि 8 हमें युग्म मिलेंगे लगातार, जो इंटीजर्स, अभाज्य इंटीजर्स या ट्विन प्राइम्स कह सकते हैं। कैसे? देखिए सबसे पहला जो हमारे पास नंबर आएगा that is 3 and 5, 5 and 7, 11 and 13, 17 and 19, 29 and 31, 41 and 43, 59 and 61, 71 and 73। Exam में आपको ये याद करके जाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा ये ट्रिकी क्वेश्चन है, एग्जाम में आपका टाइम लेगा, आपको वहाँ पर बस देखना है कि कौन कौन से प्राइम नंबर्स हैं। इतना तो हम सभी को पता ही रहता है कि प्राइम नंबर्स कौन से हैं, तो कौन से ऐसे प्राइम नंबर्स आते हैं जिनके पेयर्स हम बना सकते हैं, तो वो आपको पता करना है। ठीक है, I hope आपके लिए ये क्वेश्चन जो है इजी रहा होगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 32। If 2168 equals to 2 raised to the power a into 3 raised to the power b into 7 raised to the power c, where a, b and c are natural numbers, then what is the value of 4a minus 5b plus c? तो 4a minus 5b plus c की वैल्यू क्या होगी आपको यहाँ पर बताना है। फर्स्ट है 0, सेकंड 1, थर्ड है 2 एंड फोर्थ is 3। इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है जल्दी से आपको बताना है। सॉल्व कीजिए, पेपर पेन लेके बैठिए आप इस वीडियो के साथ में और सॉल्व करते जाइए और हमें आंसर बताइए। चलिए जब तक हम सॉल्यूशन देखते हैं इसका क्या होगा। देखिए हमें क्या करना है, क्वेश्चन दे रखा है कि अगर 2168 की वैल्यू जो है 2a into 3b into 7c हो तो क्या करें। तो इसके लिए आपको क्या करना है, 2168 को पहले उसके जितने भी फैक्टर्स हैं वो आपको पता करने हैं कि क्या क्या होंगे। तो हमने उसे सबसे पहले जितने भी बार वो 2 से गया उतनी बार डिवाइड किया, then 3 से डिवाइड किया, then 7 से डिवाइड किया। ठीक, तो हमारे पास क्या नंबर आया हमने उन सबको लिख लिया। 2 यहाँ पर आया 4 टाइम्स, 3 आया 3 टाइम्स एंड 7 आया 2 टाइम्स। तो उसके बाद में हमारे पास जो वैल्यूज़ थी वो क्या हो गई, ए की वैल्यू 4 हो गई, बी की वैल्यू 3 हो गई एंड सी की वैल्यू 2 हो गई। हमें क्वेश्चन में पूछा गया था 4a minus 5b plus c का आंसर बताना है। ए की जगह पे 4 वैल्यू रखा, बी की जगह पे 3 रखा एंड सी की जगह 2 और इस इक्वेशन को सॉल्व कर दिया तो हमारे पास करेक्ट आंसर आ गया 3। तो ऑप्शन नंबर 4 हमारा करेक्ट है 32 क्वेश्चन का, जो कि है 3। I hope आपके लिए इजी रहा होगा। अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 33। Let x be the least number which when divided by 8, 12, 20, 28, 35 leaves a remainder 5 in each case. What is the sum of digits of x? माना कि x एक वह छोटी संख्या है जिसे 8, 12, 20, 28, 35 से भाग देने पर प्रत्येक दशा में 5 शेष रहता है। X के अंकों का योग है, तो x के जो अंक हैं उसका योग क्या होगा? इसमें बहुत थोड़ा डिफिकल्ट सा क्वेश्चन इसलिए दे दिया है क्योंकि x number नहीं पूछ रहे हैं, x की जो डिजिट्स आएंगी उनका सम इन्होंने पूछा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये छोटी छोटी चीज़ें ध्यान देनी है कि एग्जैक्ट नंबर उन्होंने कौन सा पूछा है। तो आपको करना क्या है, फिर से 8, 12, 20, 28 एंड 35 का एलसीएम निकालेंगे, फिर पता करेंगे इसमें से इसका कौन सा आंसर करेक्ट है। चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। देखिए हमने क्या करा, 8, 12, 20 एंड 28, 35 इन सभी का एलसीएम लिया तो हमारे पास क्या वैल्यूज आई, 2 हमारे पास 3 टाइम्स आया, 3 then 5 and 7। जब इन सभी वैल्यूज को मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास नंबर आया 840। पर यहाँ ये क्या कह रहे थे कि वहाँ कितना शेष बचा रहेगा, 5 शेष बचा रहेगा। 840 या 840 वो नंबर हो गया, जब उसे 8, 12, 20 और 28 और 35 से डिवाइड करेंगे तो कुछ नहीं बचेगा। बट हमें क्या बचाना है यहाँ पे, 5 बचाना है, तो इसमें हमें 5 ऐड करना होगा। तो 845 हमारी x की वैल्यू हो गई जो क्वेश्चन में पूछा गया था। अब x के अंकों का योग बताना है, तो x के अंकों का योग क्या होगा, 8 + 4 + 5 that is 17। इसलिए क्वेश्चन नंबर 33 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number 4 that is 17। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 34। What number should be subtracted from each of 50, 61, 92, 117 so that the numbers so obtained in this order are in proportion? संख्याओं 50, 61, 92, 117 में से प्रत्येक में से कौन सी संख्या घटाई जाए ताकि इस प्रकार इसी क्रम में प्राप्त संख्याएं समानुपात में हो जाए। समानुपात मतलब अगर 50/61 करें तो वही रेशियो आए जो 92/117 करने का आएगा। मतलब इसको इसमें से जो नंबर माइनस करें उसके बाद जो नई वैल्यूज आएंगी वो सेम रहे, ये बताना है आपको। इन चारों में से कौन सा करेक्ट आंसर होगा जल्दी बताइए। आपको पेपर पेन से सॉल्व करना है फिर बताना है, तब तक हम आपको सॉल्यूशन बताते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 देखिए, इसको सॉल्यूशन कैसे करेंगे। हमें बोल रखा है कि 50 माइनस एक्स हो जाए, 61 माइनस एक्स हो जाए, 92 माइनस एक्स और 117 माइनस एक्स। मतलब एक्स हमने कोई एक ऐसी वैल्यू मान ली, वो जो इन सभी नंबरों में से माइनस करेंगे तो इस पोर्शन में जो है हमारे रेशियो रहेगा या समानुपात में ये नंबर रहेंगे। अब 50 minus x upon 61 minus 7 equals to 92 minus x upon 117 minus x, ये वैल्यू रहेगा। आपको यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करना है then solve करना है। क्रॉस मल्टीप्लाई सिंपली हमने किया एंड सॉल्व किया तो हमारे पास जो लास्ट में आंसर आया कैलकुलेशंस करने के बाद में वो आया x equals to 238 upon 14।
जिसको सॉल्व किया तो हमारे पास जो वैल्यू आई x की वो आई 17। तो 17 ऐसी संख्या है जिसको अगर इन सभी नंबरों में से यानी कि 50, 117, 92 और 61 में से अगर माइनस किया जाए तो उसके बाद में जो सारे नंबर्स रहेंगे वो समानुपात में हो जाएंगे। इसलिए क्वेश्चन नंबर 34 का जो सेकंड ऑप्शन है 17 वो हमारा करेक्ट आंसर है। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं question number 35। A sum of 7 rupees 1710 is divided in A, B and C such that 4 times of A, 6 times of B and 9 times of C are equal. What is the difference between A and C? रुपये 1710 की एक राशि को A, B व C में इस प्रकार बांटा गया है कि A का 4 गुना, B का 6 गुना तथा C का 9 गुना बराबर है। A और C में क्या अंतर है ये बताना है। पूरी सारी वैल्यूज आपको सॉल्व करनी पड़ेंगी। Then A minus C का जो डिफरेंस है वो क्या है वो बताना है, या A और C में कितना डिफरेंस है वो बताना है। चलिए पेन कॉपी से जल्दी से सॉल्व कीजिए आंसर, फिर बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। Then तब तक सॉल्यूशन देखते हैं हम। देखिए यहाँ पर हमें क्या दे रखा है, 4a equal है हमारा 6b के जो कि बराबर है 9c के। इसको हमने पूरे तीनों वैल्यूज को किसके बराबर मान लिया, एक x value के बराबर मान लिया। ये हमने x value के बराबर मान लिया उससे हमारे पास क्या आंसर आएंगे, a, b और c तीनों की वैल्यू हमारे पास आ गई x/4, x/6 और c आ गया x/9। अब सेकंड इक्वेशन के अकॉर्डिंग अगर देखें कि a, b और c का सम कितना है 1710, तो इसको अगर ऐड करेंगे x/4 plus x/6 plus x/9 तो हमारे पास आना चाहिए 1710। जब इस इक्वेशन को हमने सॉल्व किया तो हमारे पास आंसर आ गया x equals to 3240। ये x की वैल्यू आई है। अब हमें a, b और c की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो ये जो तीनों इक्वेशन हमें आई थी a, b और c, a equals to x/4, x/6 and c x/9, c की वैल्यू, वहाँ पर हमें x की वैल्यू रखनी है 3240 और ये वैल्यूज हमारे पास आ जाएंगी डिवाइड करने पर अकॉर्डिंगली जो नंबर है उनके। सो अगर a minus c हमें पता करना है तो a की वैल्यू आई 810 एंड c की वैल्यू आई 360, तो a minus c हमारा हो जाएगा 450। I hope आपको कैलकुलेशन समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 36। The number of fruits in basket A and B are in the ratio 7:9. If 6 fruits are taken out from A and put in B, then the ratio becomes 1:3. The total number of fruits in A and B is। हमें को दे रखा है कि टोकरियों A और B में रखे फलों की संख्या में 7/9 का अनुपात है। यदि टोकरी A में से 6 फल निकालकर टोकरी B में डाल दिए जाते हैं तो यह अनुपात 1:3 हो जाता है। A और B में कुल कितने फल हैं, टोटल अमाउंट बताना है, टोटल नंबर ऑफ फ्रूट्स हमें बताने हैं कितने हैं। चलिए देखते हैं सॉल्यूशन क्या होगा, तभी तक आप सॉल्व करिए। कह रहे हैं A और B में जो रेशियो है स्टार्टिंग में वो है 7x upon 9x या 7/9 का रेशियो आ रहा है, तो इसको हम लिख सकते हैं कि A में 7x जो है फ्रूट्स हैं एंड बी बास्केट में 9x fruits हैं। अगर ए में से 6 निकाल लिए तो 7x minus 6 कर दिया और बी में 6 ऐड कर दिए तो 9x plus 6 हो गया, ठीक है। तो इसका रेशियो बन जाएगा 1:3। अब हमने यहाँ पर एक इक्वेशन बना दी 7x minus 6 upon 9x plus 6 equals to 1/3। अब इसको हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करके सिंपली सॉल्व करना है आगे तक। तो जो हमारा आंसर आ गया वो आ गया x की वैल्यू यहाँ से 2, ठीक। अभी देखिए, अभी आपको क्या करना है, ए और बी में टोटल कितने नंबर हैं वो बताने हैं। तो ए में जो फ्रूट्स थे वो थे 7 × 2 यानी कि 14, और बी में कितने फ्रूट्स थे 9 × 2, 2 कहाँ से आया, जो x की वैल्यू थी यानी कि 18 फ्रूट्स। तो हमारे को जो टोटल नंबर बताना है ए बी ऐड करके वो आ गया 32, इसलिए क्वेश्चन नंबर 36 का आंसर है option number 2 that is 32। I hope आपको क्लियर हुआ होगा, यानी कि जो बास्केट थे उसमें कितने फ्रूट्स थे, 32 फ्रूट्स थे। चलिए देखते हैं next question, question number 37। Triangle ABC and triangle ADB are on the common base AB and on the same side of AB. DA is perpendicular to AB and CB is perpendicular to AB and AC equals to BD। तीन चीजें दे रखी हैं। Which of the following is true? इन चारों में से कौन सा ट्रू कंडीशन है, जब आपको बता रखा है ये पूरी कंडीशन जो दे रखी है उसके अकॉर्डिंग। चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं। देखिए क्या दे रखा है यहाँ पर हमारे को कि दो ट्राइंगल हैं जिनका जो कॉमन लाइन है वो है हमारी ए बी, एक कॉमन लाइन है, ठीक है। ये हमने मान ली ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये हमारी एक कॉमन लाइन है। अब एक ट्राइंगल है ABC, एक ट्राइंगल है ADB। अब जो ADB triangle है उसमें AB perpendicular है AD पर, ठीक। तो A और B के, AB and AD के बीच में जो एंगल है वो है हमारा 90 डिग्री का एंगल। ये एक हमारा समकोणीय त्रिभुज या परपेंडिकुलर ट्राइंगल बन गया, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या दे रखा था उन्होंने, ए बी और सी एक ट्राइंगल है जहां पर ए बी और बी सी के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो एक ये हो गया, ठीक। तो हमने यहाँ से ए सी को भी ज्वाइन कर दिया, ये हमारा पूरा डायग्राम बन गया। अभी उन्होंने एक तीसरी लाइन कही कि बी डी और ए सी दोनों सेम है, ए बी तो दोनों ट्राइंगल्स में कॉमन हो ही गया, तो रिमेनिंग जो साइड रही वो रही हमारी बी सी, तो बी सी जो है वो इक्वल हो जाएगी ए डी के, ठीक। अब यहाँ से ये ट्राइंगल हमारा दोनों जो है कॉन्ग्रेंट ट्राइंगल्स बन गए आपस में। अब आपको कंडीशन बतानी है कि कौन सा किस उसके कॉन्ग्रेंट बना। ए बी, अगर ए बी डी में देखा जाए तो हमारे को शुरुआत करनी है ए बी सी से, ठीक है। ए बी सी हमारे ट्राइंगल किस ट्राइंगल के कॉन्ग्रेंट बनेगा। अब ए एंगल यहाँ पर है और यहाँ पर कौन सा एंगल है, अगर ए बी सी ट्राइंगल में देखा जाए तो ए, और ए बी डी में अगर देखा जाए तो कौन सा ट्राइंगल एंगल है यहाँ पर, बी, ठीक है। तो सबसे पहले आएगा बी।
बी के प्लेस पर आ जाएगा दूसरे ट्राइंगल में ए एंड सी के प्लेस पर आ जाएगा डी। इसको हम दूसरे तरीके से ऐसे भी देख सकते हैं, ए बी साइड दूसरे ट्राइंगल की बी ए साइड के बराबर है, ए डी साइड के बराबर है। ये बी सी साइड इस ट्राइंगल की ए डी साइड के बराबर है। एंड तीसरा देख सकते हैं कि सी ए साइड दूसरे ट्राइंगल की डी बी साइड के बराबर है। सी ए कहाँ पर है, देखिए सी ए साइड दूसरे ट्राइंगल की डी बी साइड के बराबर है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, इसलिए ए बी सी कॉन्ग्रेंट है बी ए डी के। तो यहाँ पर जो हमारा जो ऑप्शन हो गया ए बी सी कॉन्ग्रेंट है बी ए डी के, इसलिए ऑप्शन नंबर 3 हमारा यहाँ पर जो है करेक्ट ऑप्शन है, ABC is congruent to triangle BAD। I hope आपको क्लियर होगा, कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं question number 38। The sides of four triangles are given below. चार त्रिभुजों की भुजाएं नीचे दी गई हैं। यहाँ पर हमारे को चार भुजाएं दी रखी हैं त्रिभुजों की। अब इसमें से बताना है which of them forms a right triangle, इनमें से कौन सा समूह समकोण त्रिभुज बनाता है। अब समकोण त्रिभुज की आपको कंडीशन पता ही है कि उसकी जो दो साइड्स होती हैं उनके स्क्वायर्स का सम तीसरी साइड के स्क्वायर के बराबर होता है। तो आपको यहाँ पर बस इतना करना है कि इनमें से इन चारों कंडीशन में से वो कंडीशन कौन सी फुलफिल कर रही है ये देखना है। जल्दी से वीडियो पॉज कीजिए और कैलकुलेट करके देखिए कि कौन सी कंडीशन फुलफिल हो रही है। सो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो है थर्ड, यानी कि 11 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर, 61 सेंटीमीटर मिलके एक समकोण त्रिभुज या फिर राइट एंगल ट्राइंगल बनाएंगे। ठीक है, कैसे, और तो इसके लिए हमारा ऑप्शन 3 जो है वो करेक्ट आंसर हो गया। कैसे बनाएंगे ये, अगर हम 11 का स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी 121, 60 का स्क्वायर हमारा होगा 3600 और 61 का स्क्वायर हमारा होगा 3721। तो 60 के स्क्वायर को ऐड करेंगे 11 के स्क्वायर से तो हमारे पास वैल्यू आएगी 3721 which is equals to the square of 61। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number 39। The angles of a quadrilateral are in the ratio of 3:5:7:9. What is the difference between the least and the greatest angle of the quadrilateral? यहाँ ये दे रखा है 3, 5 और 7, 9 के अनुपात में है। किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का अनुपात दे रखा है, तो चतुर्भुज के सबसे छोटे तथा सबसे बड़े कोण में क्या अंतर होगा ये हमारे को बताना है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम, ये देखिए हमारे को दे रखा है 3x plus 5x plus 7x plus 9x। हमने ऐसे करके मान लिया कि ये हमारे चारों जो चतुर्भुज की भुजाएं हैं वो उनका अनुपात है, पर x हमने कोई वैल्यू मान ली जो इन सब में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास उसकी साइड आ जाएंगी। तो इसलिए जो चारों भुजाएं हमने मान ली वो हो गई हमारी 3x, 5x, 7x और 9x। अब इनका जो सम आएगा वो हमारा आना चाहिए कितना, 360 इन चारों का सम आना चाहिए, क्योंकि एक जो चतुर्भुज है उसके चारों कोणों का योग होता है 360 या 360 डिग्री। ठीक, तो इनको जो हमने ऐड किया तो जो हमारे पास वैल्यू आएगी वो आई 24x equals to 360। अब 24x equals to 360 आने के बाद में हमें x की वैल्यू पता करनी है। तो जब हमने x का डिवाइड करा, यानी कि x की वैल्यू पता करने के लिए हमने 24 का डिवाइड करा 360 में, तो जो x की वैल्यू आई वो आई हमारे पास 15। अब देखिए यहाँ पर जो सबसे बड़ा एंगल था वो था 9x और सबसे छोटा एंगल था वो था हमारा 3x। तो 9x और 3x को जब हम माइनस करेंगे तो कितना आएगा हमारा 6x बचेगा। तो 6 का मल्टीप्लाई हमने 15 में किया तो हमारे पास आंसर आ गया सीधे सीधे 90। इसलिए जो डिफरेंस आ रहा है सबसे बड़े एंगल और सबसे छोटे एंगल में वो आएगा 90 डिग्री का। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा option number 4, 90 degree. I hope आपका भी आंसर सेम आ रहा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं question number 40। The perimeter of a triangle is 12 centimetre. एक जो त्रिभुज है उसका परिमाप 12 सेंटीमीटर है। If all three sides have length in centimetre in integers then how many such different triangles are possible. तो इस प्रकार के कितने विभिन्न त्रिभुज संभव हैं? 2, 3, 4 या 5। इनमें से देखा जाए तो कौन सा हमारे लिए पॉसिबल होगा? अगर एक ट्राइंगल दे रखा है जिसकी 12 सेंटीमीटर साइड्स हैं तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा जल्दी से बताइए। दिमाग लगाइए, इसमें इतना ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। देखिए आपको करना क्या होता है इस टाइप के क्वेश्चंस में, यहाँ पर आपको दे रखा है कि अगर जो सम है वो 12 आ रहा है, परिमाप मतलब पूरा का पूरा तीनों भुजाओं का योग 12 आ रहा है, तो कौन सा ट्राइंगल पॉसिबल है। ट्राइंगल की एक प्रॉपर्टी होती है कि उसकी दोनों साइड, मतलब कोई भी दो साइड्स का योग या दो साइड्स का सम उसकी तीसरी साइड से बड़ा ही आना चाहिए। अगर ऐसा नहीं आता है तो वो ट्राइंगल हम क्रिएट नहीं कर सकते। Sum of any two sides of triangle should be greater than to third side. अगर 12 को हम दो भागों में भी बांटें तो हमारे पास कितना होगा, 6 और 6 के दो सेट हम बना सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि जो दो साइड्स का सम आए वो हमारा 6 से बड़ा ही आना चाहिए, तब जाके वो ट्राइंगल पॉसिबल होगा, ठीक। तो आपको क्या करना है, आपको ऐसे पेयर्स बनाने हैं कि सम जो है दो साइड्स का वो हर कंडीशन में 6 से बड़ा है। तो पहला हमारा 6 से बड़ा सम हो गया 5 और दूसरा हो गया 5 में 6 से बड़े के लिए क्या क्या ऐड करना होगा आपको 3। तो 5 6 7, अगर 2 से भी करेंगे तो भी हो जाएगा। तो पहला जो हो गया वो हो गया 5 2, अब रिमेनिंग कितना है 5, ठीक है। 5 5 10 11 12, एक हमारा ये ट्राइंगल बन जाएगा। दूसरा ट्राइंगल बनेगा 5 3 और यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा 4, ठीक है। दूसरा ट्राइंगल हमारा ये बन गया। अब तीसरा ट्राइंगल हमारा बन सकता है 5 4 करेंगे तो वो सेम ही आ जाएगा, 5 4 के बाद में 3 ही रहेगा, तो इसलिए यहाँ पर हमें वैल्यू कम करनी पड़ेगी 4 4 और 4, ये हमारा तीसरा ट्राइंगल बन जाएगा। केवल 3 ट्राइंगल पॉसिबल होंगे, इसके अलावा कोई और ट्राइंगल हमारा पॉसिबल नहीं होगा। इसलिए जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number 2, that is 3। 3 triangles are possible. अगर 12 सेंटीमीटर ट्राइंगल का पेरीमीटर दे रखा है तो, और इंटीजर्स में ही रखना है, इंटीजर्स माने कोई पॉइंट्स में वैल्यू नहीं आनी है, तो हमारे केवल 3 ट्राइंगल पॉसिबल होंगे। I hope आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। रिमेनिंग क्वेश्चन हम नेक्स्ट कल के वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप हमसे फ्रीली पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है then like this video, share with your friends and subscribe our channel. Thank you and have a nice day.